नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे लेटेस्ट जॉब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे NFL की आई वैकेंसी के बारे में, National Fertilizers Limited. गाइस, यहाँ पर जो जो उत्तराखंड की तरफ से ये notification जो है तो जारी कर दिया गया, सो आपके लिए बहुत ही अच्छा सुनहरा मौका है। यहाँ पर गाइस जो है तो बहुत सारी वैकेंसीज आई हुई है junior engineer की, जिसमें बहुत सारे ब्रांचेस एलिजिबल है। सो गाइस, पूरी notification के बारे में डिटेल से बताऊंगी, क्या क्वालिफिकेशन है, क्या सैलरी है, क्या एज लिमिट है। सो बने रहिए दोस्तों वीडियो के आखिरी तक। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, अगर आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। सो चलिए दोस्तों स्टार्ट कर लेती हूँ। यहाँ पर गाइस जो तो सबसे पहली पोस्ट आई हुई है junior engineer assistant grade two में, जिसमें यहाँ पर प्रोडक्शन के लिए वैकेंसी रखी गई है, जिसमें यहाँ पर गाइस जो है तो टोटल यहाँ पर फोर्टी वैकेंसी रखी गई है। सैलरी आपको तेईस हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार पाँच सौ पर मंथ मिल जाएगी। एंड यहाँ पर गाइस जो है तो वैकेंसी की बात करूँ तो जनरल कैटेगरी के लिए नाइनटीन वैकेंसी है, यहाँ पर एस सी के लिए सेवन है, ओबीसी कैटेगरी के लिए टेन वैकेंसी रखी गई है एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए फोर वैकेंसी है, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर जो वन है एंड एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पर सिक्स वैकेंसी रखी गई है। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर junior engineer assistant grade two में इंस्ट्रूमेंटेशन में आई हुई है, जिसमें यहाँ पर सैलरी देख सकते हैं तेईस हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार पाँच सौ मिल जाएगी। एंड यहाँ पर टोटल थ्री वैकेंसी है जो जनरल कैटेगरी के लिए रखी गई है। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर वैकेंसी आई है junior engineer assistant grade two में इलेक्ट्रिकल में, जिसमें यहाँ पर ट्वेंटी थ्री थाउजेंड से लेकर यहाँ पर छप्पन हज़ार पाँच सौ मिल जाएगी। एंड यहाँ पर गाइस टोटल वैकेंसी फाइव रखी गई है। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर जो वैकेंसी आई हुई है इलेक्ट्रिकल में आई हुई है अटेंडेंट ग्रेड वन में, जिसमें सैलरी आपको इक्कीस हज़ार पाँच सौ से लेकर यहाँ पर जो है तो बावन हज़ार सैलरी मिल जाएगी। यहाँ पर टोटल वैकेंसी नाइन रखी गई है। नेक्स्ट यहाँ पर गाइस लोको अटेंडेंट में आई हुई है, यहाँ पर टोटल फाइव वैकेंसी रखी गई है, जो कि जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पर फोर वैकेंसी रखी गई है। यहाँ पर गाइस जो है तो देख लेते हैं। गाइस यहाँ पर जो मैं अभी बात की हूँ वो पानीपत यूनिट के लिए थी। एंड यहाँ पर नेक्स्ट जो आई हुई है गाइस भटिंडा यूनिट के लिए यहाँ पर वैकेंसी रखी है, जिसमें junior engineer assistant grade two production में जो वैकेंसी है यहाँ पर टोटल ट्वेंटी सिक्स वैकेंसी रखी गई है। कैटेगरीज वाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर इंस्ट्रूमेंटेशन में आई हुई है, जिसमें यहाँ पर सिक्स वैकेंसी है, सैलरी तेईस हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार पाँच सौ रखी गई है। एंड यहाँ पर इलेक्ट्रिकल के लिए वैकेंसी यहाँ पर गाइस आई हुई है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। एंड यहाँ पर गाइस जो है तो विजयपुर के लिए भी वैकेंसी यहाँ पर आप देख सकते हैं रखी गई, जिसमें यहाँ पर प्रोडक्शन के लिए, इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए एंड इलेक्ट्रिकल के लिए वैकेंसी आई हुई है, जिसमें सैलरी आप यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर गाइस जो है तो लोको अटेंडेंट में वैकेंसी यहाँ पर आई हुई है। एंड यहाँ पर जो है तो ग्रेड टू में, ग्रेड थ्री में वैकेंसी, मैकेनिकल में, फिटर में वैकेंसी, इलेक्ट्रिकल में वैकेंसी आई हुई है, जिसमें गाइस यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी आप जो है तो देख सकते हैं। यहाँ पर आपको कैटेगरीज वाइज भी दिखाया गया है।
एंड यहाँ पर गाइस जो है तो मार्केटिंग डिवीजन में वैकेंसी आई, जिसमें मार्केटिंग रिप्रेजेंटेटिव में यहाँ पर जो है तो आई हुई है रिप्रेजेंटेटिव में। यहाँ पर सैलरी आपको चौबीस हज़ार से लेकर सत्तर हज़ार पर मंथ मिल जाएगी। एंड यहाँ पर टोटल फिफ्टीन वैकेंसी रखी है दोस्तों, जिसमें जनरल कैटेगरी के लिए सेवन है, एस सी के लिए टू है, एस टी के लिए टू है, ओबीसी के लिए थ्री है, ई डब्ल्यू एस के लिए वन है एंड एक्स सर्विसमैन के लिए one and P W B D के लिए वन वैकेंसी रखी गई है। सो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारी वैकेंसीज आई हुई है एंड यहाँ पर जो है तो ब्रांचेस एलिजिबल हैं बहुत सारे। नेक्स्ट यहाँ पर गाइस हम बात करेंगे eligibility criteria की, क्या है इसमें एज लिमिट एंड क्या है यहाँ पर क्वालिफिकेशन। तो यहाँ पर गाइस जो है तो junior engineer assistant grade production में जो वैकेंसी आई हुई है, यहाँ पर age limit minimum eighteen years maximum thirty years रखी गई है। एंड यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात करूँ, बीएससी है रेगुलर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स से, तो आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। मिनिमम यहाँ पर फिफ्टी परसेंट साथ अगर आप पास आउट है and S C S T P W B D candidate के लिए यहाँ पर फोर्टी फाइव परसेंट रखा गया, यानी पाँच परसेंट की छूट दी गई है यहाँ पर। अगर आपके पास थ्री ईयर Diploma है केमिकल इंजीनियरिंग में तो आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर junior engineer assistant grade two instrumentation में आई हुई है, जिसमें मिनिमम एटीन ईयर्स से age limit and maximum thirty years रखी गई है। यहाँ पर थ्री इयर्स Diploma है इंस्ट्रूमेंटेशन में, आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर जो है तो कंट्रोल, यहाँ पर instrumentation and control electronics, electronics instrumentation control और इंडस्ट्रियल इंस्ट्रूमेंटेशन में है। यहाँ पर प्रोसेस कंट्रोल इंस्ट्रूमेंटेशन में है, इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल अप्लाइड इलेक्ट्रॉनिक्स में है, तो आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे ब्रांचेस एलिजिबल हैं। नेक्स्ट यहाँ पर junior engineer assistant grade electrical की बात करूँ, एज लिमिट यहाँ पर एट्टीन टू थर्टी ईयर्स रखी गई है। एंड यहाँ पर गाइस जो है तो regular three years diploma electrical और इलेक्ट्रॉनिक्स में है, तो आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर इलेक्ट्रिकल के लिए वैकेंसी आई हुई है। अगर आप मैट्रिक्स पास हैं, रेगुलर ITI किए हैं इलेक्ट्रीशियन से फिफ्टी परसेंट के साथ अगर आप पास आउट हो तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर age limit eighteen to thirty years रखी गई है। नेक्स्ट यहाँ पर मैकेनिकल फिटर में आई हुई है, जिसमें एज लिमिट आप यहाँ पर देख सकते हैं मैट्रिक प्लस रेगुलर ITI अगर आप किए हैं तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। सो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही अच्छा मौका है। यहाँ पर गाइस लोको अटेंडेंट में वैकेंसी आई हुई है, जिसमें यहाँ पर जो है तो S S L C S S C full time I T I mechanic में आया। आप अगर जो है तो पास आउट हैं फिफ्टी परसेंट साथ तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर लोको अटेंडेंट ग्रेड टू में वैकेंसी आई हुई है, जिसमें यहाँ पर full time three years diploma mechanical engineering में है, तो आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर गाइस जो है तो मार्केटिंग रिप्रेजेंटिंग में जो वैकेंसी आई हुई है रिप्रेजेंटिंग में, तो यहाँ पर जो है तो eighteen to thirty years age limit रखी गई है। एंड यहाँ पर रेगुलर बीएससी है तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं फिफ्टी परसेंट के साथ अगर आप पास आउट हैं। सो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं बीएससी ITI Diploma वाले कैंडिडेट यहाँ पर फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी की बात करूँगी गाइस, तो यहाँ पर जो है तो एप्लीकेशन फ़ी सारे पोस्ट के लिए यहाँ पर जो है तो टू हंड्रेड यहाँ पर रखी गई है।
नेक्स्ट यहाँ पर गाइस जो है तो आपको बता दूं कि यहाँ पर जो है तो कट ऑफ डेट आपको दी दी गई है तीस नौ दो हज़ार इक्कीस। गाइस आपको फॉर्म को कैसे फिलअप करना है, आप इसकी जो है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको ये जो है तो दिया गया है इसकी वेबसाइट। तो आप यहाँ पर जाकर जो है तो आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, फॉर्म को वेरिफिकेशन फॉर्म का जो है तो कर सकते हैं। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर जो है तो फॉर्म फिल करने की जो है तो इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लेती हूँ। तो यहाँ पर कट ऑफ डेट आपको दी गई है तीस नौ दो हज़ार इक्कीस एंड यहाँ पर फॉर्म फिल करने की स्टार्टिंग डेट इक्कीस दस दो हज़ार इक्कीस रखी गई है। गाइस आज से जो है तो फॉर्म स्टार्ट हो गया है एंड यहाँ पर जो है तो फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट जो रखी गई है दस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से पहले आप जो है तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। सो गाइस इसके अंदर जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी सारी डिस्कस कर ली हूँ। दोस्तों अगर आप एलिजिबल हैं तो फॉर्म को जरूर फिलअप करिएगा, ये मौका मत छोड़िएगा। सो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर से कर देना। सो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and listening.